गाँव पीली मंदोरी के राजकीय प्राथमिक पाठशाला में चोरों ने चुराया मिड डे मील का सामान, मोटरसाइकिल छोड़ भागे। गाँव पीली मंदोरी के राजकीय माध्यमिक पाठशाला में चोरों ने चुराया मिड डे मील का सामान चुरा लिया और चौकीदार की आवाज़ से घबराकर चोर अपना मोटरसाइकिल छोड़कर भाग गए। घटना की सूचना पुलिस को देने पर पुलिस ने मामला दर्ज कर मंगलवार को जाँच शुरू कर दी है। पीलीमंदोरी के राजकीय प्राथमिक पाठशाला के मुख्य शिक्षक देवीलाल ने पुलिस को दी शिकायत में आरोप लगाया कि देर रात्रि चोरों ने मिड डे मील के कमरे में घुसकर दो क्विंटल अस्सी किलोग्राम गेहूँ, दो क्विंटल चावल व एक गैस सिलेंडर चुरा लिया। मौके पर स्कूल के चौकीदार ने आवाज़ दी तो उक्त चोर अपना मोटरसाइकिल छोड़ सामान सहित फरार हो गए। पुलिस ने मोटरसाइकिल बरामद कर जाँच शुरू कर दी है। गाँव रामसरा से खेत में पानी लगाने गए किसान की कार हुई चोरी। गाँव रामसरा से खेत में पानी लगाने गए एक किसान की कार चोरी हो गई। मंगलवार को पुलिस ने किसान रोहतास की शिकायत पर अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ कार चुराने के आरोप में मामला दर्ज किया है। रोहतास ने बताया कि रात्रि को उसके खेत में पानी की बारी थी। रामसरा से जांडवाड़ा रोड पर उसका खेत पड़ता है। उसने अपने खेत के पास रोड किनारे अपनी एल्टो कार लॉक करके खड़ी की, जिसे एक घंटे बाद संभाला तो कार गायब मिली। पुलिस ने शिकायत के आधार पर भारतीय दंड संहिता की धारा तीन के तहत मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। गाँव सूलीखेड़ा से 30 बोतल शराब सहित पुलिस ने एक व्यक्ति को किया गिरफ्तार। गाँव सूलीखेड़ा से 30 बोतल शराब सहित पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर आबकारी अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है। मंगलवार को पुलिस से मिली जानकारी अनुसार पुलिस को सूचना मिली कि सुभाष निवासी सूलीखेड़ा अवैध रूप से शराब बेच रहा है, जिस पर पुलिस पार्टी ने नजदीक बंद फाटक सूलीखेड़ा से उसे 30 बोतल शराब ठेका देसी मार्का माल्टा मस्ती सहित गिरफ्तार कर लिया। पुलिस द्वारा उससे मार परमिट व लाइसेंस मांगने जाने पर उसके पास कुछ नहीं मिला। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ आबकारी अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है। भट्टू कलां के राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में आयोजित हुई हरियाणा सूपर सौ की परीक्षा। भट्टू कलां के राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में मंगलवार को हरियाणा सूपर सौ की परीक्षा आयोजित की गई। स्कूल प्रिंसिपल नकेश साई की अध्यक्षता में आयोजित इस परीक्षा में भट्टू खंड के सरकारी स्कूलों से दो बच्चे परीक्षा देने पहुँचे, जबकि रजिस्ट्रेशन 270 की थी। 26 बच्चे अनुपस्थित रहे। इस परीक्षा के दौरान 33 बच्चों को उस समय भारी परेशानी का सामना करना पड़ा जब उनके पास रोल नंबर स्लिप तक नहीं पहुँची। ऐसे में तुरंत स्कूल प्रिंसिपल ने खंड शिक्षा अधिकारी को अवगत कराया। उन्होंने कहा कि जिन बच्चों का रजिस्ट्रेशन है उन्हें परीक्षा में बिठाया सकते हैं, जिस पर उन्हें परीक्षा देने की अनुमति प्रदान की गई। इस परीक्षा में दसवीं कक्षा के विद्यार्थी भाग ले सकते हैं, जिन्होंने 31 जनवरी तक रजिस्ट्रेशन करवाया, उनकी मंगलवार को यहां परीक्षा आयोजित हुई। हरियाणा सूपर सौ में बाजी मारने वाले बच्चे का हरियाणा कक्षा हरियाणा सरकार कक्षा ग्यारहवीं व बारहवीं का जहां पूरा खर्चा वहन करती है, वहीं प्रतियोगी परीक्षाओं में जैसे medical, IIT, JEE, UGC NET सहित अन्य परीक्षा की तैयारी के लिए हर तरह की कोचिंग व्यवस्था हॉस्टल सहित बच्चों को प्रदान की जाती है। इस परीक्षा के तहत प्रदेश भर में अच्छे अंक लेने वाले 600 बच्चों को चयन होगा, जिन्हें सरकार द्वारा हर संभव सहायता उपलब्ध कराई जाएगी।